मैं आपसे बात करूंगा कुछ ऐसे टॉपिक के बारे में कि एज ए स्टूडेंट हमें क्या करना चाहिए और हम अपनी पढ़ाई पे फोकस कैसे कर पाएँ और कैसे हमें पूरी प्रिपरेशन करनी चाहिए। एक्चुअली गाइज ये जो वीडियो है ये करियर गाइडलाइन से रिलेटेड जो मैंने कोर्स स्टार्ट किया था उसी के बेस पर है। बहुत सारे स्टूडेंट अपनी प्रिपरेशन प्रॉपर तरीके से नहीं कर पाते हैं, जस्ट बिकॉज ऑफ ना उनका कोई शेड्यूल होता है, ना उनका कोई प्लानिंग होता है, ना कुछ भी उनका होता है। बस वो आ, सोचते हैं कि मतलब बस ऐसे ही हो जाए, ऐसे ही हो जाए। तो क्या-क्या ऐसे पॉइंट्स एज ए स्टूडेंट हमें फोकस करना चाहिए ताकि हम अपने उस पर्टिकुलर जो मेरा एम है, जो मेरा अचीवमेंट है, उसको मैं अचीव कर पाऊँ या हम सब अचीव कर पाएँ। एज ए स्टूडेंट कितने सारे ऐसे पॉइंट्स हमें फोकस करने चाहिए। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप कुछ ऐसे पॉइंट्स के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं जिसके थ्रू हम लोग अपने ड्रीम को एज अ ट्रू कर सकते हैं। तो गाइस सबसे पहला, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, प्रिपरेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रही है, तो क्या-क्या आपको अवॉइड करना है। गाइस बहुत बड़ी चीज होगी अगर आप ये पाँच छह चीजें अपनी लाइफ से आप इसको मैनेज कर लेते हैं ना, तो एक स्टूडेंट अगर आप सक्सेस होना चाहते हैं, ना कि स्टूडेंट बल्कि एक सक्सेसफुल स्टूडेंट बनना चाहते हैं, तो ये कुछ चीजें आपको अवॉइड करनी पड़ेंगी। तो कहीं ना कहीं आप स्टूडेंट से अलग कैटेगरी में आ जाएंगे और एक सक्सेसफुल स्टूडेंट कहलाएंगे। और एक सक्सेसफुल स्टूडेंट कोई भी हिस्ट्री या इतिहास लिख सकता है। तो चलो यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि क्या ऐसे पॉइंट्स हमें अवॉइड करने चाहिए। गाइस पॉइंट नंबर वन, हमें गेमिंग से दूर रहना चाहिए। अब गेमिंग से दूर रहना चाहिए क्यों? क्योंकि गेमिंग में क्या है ना कि आप जब एक बार स्टार्ट कर देते हो तो बाहर जाने का मन नहीं होता। आप दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे, पाँच घंटे खेलते रहते हो। इसके थ्रू आपका माइंड पूरा का पूरा क्या हो जाता है, थक जाता है। थक जाने की वजह से क्या होता है कि आप स्टडी पे फोकस नहीं कर पाते हो, आप अपने पर्टिकुलर जो एम है आपका एज ए स्टूडेंट जो करना चाहिए वो नहीं कर पाते हो और आप फिर अपना काम वहीं सो जाते हो या फिर अगले दिन वही फिर स्टार्ट कर देते हो। तो गेम को अवॉइड करना है। आप गेम खेलो, एक टारगेट बना लो, एक टाइम बना लो कि हमें एक से दो घंटे, आधे घंटे, थर्टी मिनट, फोर्टी मिनट कुछ इस ड्यूरेशन गेम खेलना है। उस गेम में हम जीते हैं हारे कुछ भी करें, बस उसको अवॉइड करो और फिर आप अपने स्टडी पे स्टार्ट हो जाओ, अपने जो लाइफ का एम है उसको करने में स्टार्ट हो जाओ। तो पहला टिप्स हुआ कि गेम को अवॉइड करें। दूसरा, सोशल मीडिया से दूर रहें। सोशल मीडिया से क्यों दूर रहें गाइस? जहां तक कोशिश करो कि अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आप अपने व्हाट्सएप, आप अपने इंस्टाग्राम, आप अपने फेसबुक को अनइंस्टॉल कर दो। आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर इसको नहीं इंस्टॉल कर सकते हैं तो इसको रखिए, बट कभी भी आप उस पर विजिट करिए फॉर इंफॉर्मेशन पर्पज। कुछ ऐसे पेजेस आप लाइक करो जो आपको स्टडी में हेल्प करता हो, कुछ ऐसे वीडियोस आप देखो जो आपको स्टडी में हेल्प करता हो, कुछ ऐसे कॉमेडीज वगैरह भी आप देखो जो आपको इंटरटेन करता हो, क्योंकि आप हमेशा सीरियस नहीं रह सकते, इंटरटेनमेंट भी चाहिए, तो कुछ ऐसे रख लो आप। अब ये नहीं कि आप अगर टिकटॉक की वीडियो देखना स्टार्ट कर दिए तो बस देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो, देखते जा रहे हो और पूरा मोबाइल का डेढ़ जीबी डेटा, दो जीबी डेटा जो भी आपका खत्म हो गया, फिर क्या यार चलो अब कुछ कर लेते हैं। तो आप इतना यूज़ करने के बाद, सोशल मीडिया पर इतना टाइम देने के बाद आप थक जाते हैं, फिर आपका माइंड आगे प्रोसीड नहीं करता। तो कहीं ना कहीं सोशल मीडिया को आपको अवॉइड करना है। अब सोशल मीडिया अवॉइड कैसे करें गाइज? अगर आप सोशल मीडिया पे जाते हो, सोशल मीडिया के थ्रू एक चीज मैं और बता दूं कि आप डिप्रेशन तक में बहुत से लोग चले जाते हैं। कैसे गाइस? हम लोग जाते हैं दूसरे की स्टोरी देखते हैं, हम लोग जाते हैं दूसरे का प्रोफाइल पिक देखते हैं, हम लोग जाते हैं दूसरे का देखते हैं कि यार इसने नई बाइक लिया, नई कार लिया, इस पे तो दस हजार कमेंट आ गया, ये हो गया, वो हो गया, इसने तो स्टोरी में ये नई चीज कुछ डाल दिया। हम दूसरे की स्टोरीज और दूसरे के प्रोफाइल एंड दूसरे के लाइव अपडेट को देखकर परेशान हो जाते हैं और अपने आप को कहीं ना कहीं डिप्रेशन में डालते चले जाते हैं। तो हमें यार ऐसा नहीं करना है, लोगों से चैट और फालतू की चीजों को नहीं करना है, या जो भी हमारा टाइम वेस्ट कर रहा है उससे चैट और सारी चीजों को थोड़ा सा अवॉइड रखें। अगर आप अपनी लर्निंग प्रॉपर रखते हैं तो अर्निंग भी प्रॉपर होगी। कहीं ना कहीं लर्निंग फिर कहीं अर्निंग हो सकती है। विदाउट लर्निंग नो अर्निंग, ऐसा एक कॉन्सेप्ट है कि किसी भी फील्ड में अगर आप जाना चाहते हो तो लर्निंग बहुत ही बड़ी चीज होती है, उसके बारे में समझ, उसके बारे में डेप्थ नॉलेज होनी चाहिए, तो फिर आप सक्सेसफुल स्टूडेंट या सक्सेसफुल पर्सन बन सकते हैं। तो ये सारी चीजें, तो सोशल मीडिया को ज्यादा से ज्यादा आप अवॉइड रखेंगे। हमेशा जब भी आप इस पर विजिट करेंगे तो इंफॉर्मेटिव पर्पज के लिए या इंफॉर्मेशन कोई भी ऐसी चाहिए होगी तो आप उसको सर्च करके देखें और फिर उसको हटाएं। फालतू के इधर उधर स्टोरीज और इधर उधर पे मत जाएं। नंबर टिप्स नंबर थ्री यहां पे मैं बात करूं, आप जब भी पढ़ाई करते हो तो अपनी पढ़ाई का एक टाइम टेबल बनाएं। पढ़ाई के साथ मैंने पूरे 24 आवर्स का जो एक दिन का आपको टाइम मिलता है उसमें जो 24 घंटे मिलते हैं उसका एक टाइम टेबल बनाए। टाइम टेबल से क्या बेनिफिट होगा? देखो, अगर टाइम टेबल है तो आप अपने आप को बाउंडेशन में रख सकते हो। विदाउट टाइम टेबल सोचोगे चलो यार दो घंटा घूम लेते हैं फिर अभी पढ़ लेंगे, रात में पढ़ लेंगे, रात में आता है तो चलो खा पी के टीवी देखा सो गया, फिर आप कहते हो कि यार सुबह पढ़ लेंगे, सुबह उठने का मन नहीं होता है। तो ये सारी चीजें, टाइम कोई भी पढ़ाई का डिफाइन नहीं है, चाहे आप मॉर्निंग में पढ़ो, चाहे आप इवनिंग में पढ़ो, चाहे आप आफ्टरनून में पढ़ो, चाहे आप नून में पढ़ो, चाहे जब पढ़ो, बट आप पढ़ो। टाइम निकाल लो कि मुझे सेल्फ स्टडी के लिए दो तीन घंटे देना है तो आप उसको दो एटलीस्ट। तो एक टाइम टेबल बनाओ कि मुझे इतने समय से इतने समय तक ये काम करने हैं, फिर उसका एक समय ये काम करना। अगर आप दस घंटे भी सोओगे ना तो चौदह घंटे आपके पास हैं। अगर आप कॉलेज जाते हो आठ घंटे तो भी आपके पास छह घंटे हैं। फिर तीन घंटे अगर आप घूमते हो तो भी आप तीन घंटे प्रॉपर काम कर सकते हो अपने लाइफ को सक्सेसफुल बनाने के लिए। तो कुछ और ऐसे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में और कुछ आपको बता देता हूं कि कुछ टॉपिक है जो कि बहुत ही हायर लेवल तक आपको पहुंचा सकता है। यहां पे मैं पॉइंट की बात करूंगा, मोटिवेट योरसेल्फ।
Do hard work with smart work, ये दो ऐसे पॉइंट हैं जो हमेशा आपको कहीं ना कहीं बहुत बड़े लेवल की प्रिपरेशन देते हैं। जो अपने आप को मोटिवेट करना सीख गया, जो स्मार्ट वर्क करना सीख गया हार्ड वर्क के साथ, वो Successful हो ही जाएगा। क्योंकि हार्ड वर्क, हार्ड वर्क तो कोई भी करता है, एक रिक्शा चलाने वाला भी करता है, खेत में किसान भी करता है, लेकिन अगर वो लोग थोड़ा स्मार्ट वर्क करें तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं, क्योंकि उनके इतना हार्ड वर्क कोई नहीं करता। तो हार्ड वर्क आपके Successful के पीछे रीजन नहीं है, हार्ड वर्क के पीछे रीजन है स्मार्ट वर्क का। तो हमेशा आपको हार्ड वर्क करना चाहिए, लेकिन स्मार्ट वर्क के साथ। और जो बंदा अपने आप को मोटिवेट करना सीख गया वो अपने आप को कहीं पे भी किसी भी ऊंचाई तक लेकर जा सकता है। तो हमेशा अपने आप को मोटिवेट करें। अब गाइस पॉइंट ये आता है कि हम मोटिवेट कैसे करें। मुझे भी नहीं पता मोटिवेट कैसे करना है, या किसी को भी नहीं पता। आप किसी की वीडियोज या किसी की स्टोरीज देखकर आप कुछ पल के लिए मोटिवेट हो सकते हैं, लेकिन आप उसको हमेशा अपने जहन में अपनी चीज़ों में रख के मोटिवेट नहीं हो सकते। मोटिवेट अगर आपको होना है तो आपको अपने अंदर की सारी नेगेटिव थॉट्स जो है ना उसको हटाना है, उन सारे पॉइंट्स को रिमूव करना है जो आपको कहीं ना कहीं डाउन कर रहे हैं। जैसे कि आप सोचते हो कि मैं पढ़ने में वीक हूं, तो आप पढ़ने में वीक हो, ये निगेटिव पॉइंट हटाओ इसको। कोई भी बंदा, अब आप कोई भी एक बंदे को उठा लो जिनके पीछे बहुत बड़ा एक इतिहास है ना, कहीं ना कहीं वो पैदा होते ही बहुत बड़े या बहुत स्मार्ट या बहुत ज्ञानी नहीं थे। उन्होंने मेहनत किया, उन्होंने स्मार्ट वर्क किया, उन्होंने अपने टाइम को, आप पढ़ने में वीक हो तो टाइम दो पढ़ने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दो। अपने प्रोफेशन टाइम कैसे आप दे पाएंगे, जब आप अपने प्रोफेशन अपने पैशन को फॉलो करना स्टार्ट कर दिए तो आप ज़्यादा से ज़्यादा टाइम पढ़ाई पर दे पाएंगे। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको मोटिवेट करेगी। दूसरे की वीडियोज या दूसरे का मोटिवेशनल ये चीजें देखकर आप कब तक मोटिवेट होंगे? भाई वीडियो देखा, मोटिवेट हुए, हाँ बहुत अच्छा सा लगा, उसके बाद फिर पांच मिनट बाद वो बंदा क्या बोला भूल जाते हो आप। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं कि आप अपने अंदर के निगेटिव थॉट्स को समझो। निगेटिव थॉट्स, पढ़ने में वीक हैं हम, मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास तो ये नहीं, मेरे पास बैकअप नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, बहुत सारी चीजें होती हैं। तो इस चीज को आप अवॉइड करें, आप काम करें, डेडिकेशन के साथ काम करें, आपका जो पैशन है उसको फॉलो करें, 110% आप सक्सेस होंगे। As a student, as a computer science के स्टूडेंट हैं, किसी भी फील्ड के स्टूडेंट हैं, तो उस फील्ड को फॉलो करें, प्रॉपर स्टडी करें, टाइम दें, स्मार्ट वर्क करें, आप सक्सेस पाकर ही रहेंगे। फिर आप अपना खुद का एक स्टोरी बनाएंगे, खुद का इतिहास लिखेंगे, सारी चीजें लोग आपको फॉलो करेंगे। कहीं आपको इधर उधर लोगों की बातें सुनकर इधर उधर भटकना नहीं है। तो हमेशा पैशन फॉलो करिए, अपने आप को मोटिवेट करिए और हमेशा टाइम टेबल के साथ अपनी पढ़ाई, अपने आ, काम को ध्यान से रखते हुए काम करें। प्लस गाइस सोशल मीडिया को अवॉइड करें, गेमिंग ना करें।
अगर ये सारे काम आप कर लेते हैं तो आगे आप सक्सेस पाकर ही रहेंगे, क्योंकि यही सारी ऐसे निगेटिव पॉइंट्स होते हैं जो एक स्टूडेंट को, एक लर्नर को, एक बिगनर को डाउन करते हैं उसके लक्ष्य तक पहुंचने में। तो गाइज इन सारी चीज़ों को अवॉइड करके आप अपने काम पे ध्यान रखें। और गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे और इंफॉर्मेटिव टॉपिक के साथ। मैं ढूंढूंगा, मैं रिसर्च करूंगा कि क्या ऐसे और पॉइंट्स मैं आपको बताऊं इस करियर कोर्स में जिसके थ्रू आप अपने आप को मोटिवेट कर पाओ, अपने आप को आगे तक लेकर जा पाओ। गाइज यहाँ पे जो बात हुई थी इंटरव्यू क्वेश्चंस एंड बहुत सारी चीज़ों को लेकर, मैंने कुछ इंटरव्यू प्रिपरेशन भी कराया था, तो बहुत सारे लोगों का कुछ कमेंट्स भी आया था, कुछ ये था कि सर इंटरव्यू की कुछ प्रोसेस बताइए, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करें, सारी चीज़ें। तो उसके बारे में अगली वीडियो आएगी। और फिर आप प्रिपरेशन के बाद कैसे आईटी इस कंपनी में या कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हैं उसके बारे में आगे मैं बात करूंगा। सो गाइस करियर कोर्स की वीडियो आपको ज़्यादा से ज़्यादा करियर बनाने में हेल्प करेगी। सभी को शेयर करो जो भी अपने करियर से रिलेटेड कुछ सोच रहे हैं, परेशान हैं या कुछ भी है, तो कहीं ना कहीं उनकी एक प्रिपरेशन होगी। गाइस वीडियो करियर कोर्स से रिलेटेड थोड़ा लेट होती है, बट कहीं ना कहीं आपको अच्छे से मैं सिखाने के लिए ही कुछ ना कुछ कर रहा हूँ। गाइस इस वीडियो से आपको क्या सीखने को मिला कमेंट करके बताएं, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.